कॉंग्रेस के पूर्व अद्यक्ष राहूल गांदी मद्द परदेश में चुनावी सबा को सम्भोधित करने पहुँचे जहां पर भाजपा पर जोरदार प्रहार करते नजर आये। उन्होंने कहा कि जितना पैसा मोधी ने 22 अरब पतियों को दिया है हम उतना पैसा गरीबों को देना चाह रहे हैं। राहूल ने कहा ये चुनाव सम्भीदान को बचाने का चुनाव है भाजपा और रससे से मिटाने की कोशिश कर रहे हैं। इसलिए उन्होंने 400 पार का नारा दिया है, 400 सीर्थ जोड़िये उनको 150 भी नहीं मिलेगी। जाती जन गर्नाव के बारे में राहूल गांधी ने कहा, जाती जन गर्नाव से आपको पता चल जाएगा कि आपकी आवादी कितनी है और देश की संस्ताओं में भागेदारी कितनी है। आदिवासी जन्गल और जमीन के पहले मारिक है, आपका ये हग सबसे पहले मिलना चाहिए, हम जो भी आपके लिए करते हैं, जैसे उनकी सरकार आती है, ये उसे रिवर्स कर दे हैं, इकोनमिक सर्वे होगा और सब को पता चल जाएगा कि किसकी कितनी आवादी और कितना उस जो भी आदिवासी को पिछरों को मिलता है, सम्मिधान से मिलता है, वहीं इस मौके पर PCC Chief जीतू पटवारे ने PM मोदी परतंच कसते हुए कहा, लोग खुद को फकीर कहते हैं, और पचासी सो क्रोर के जहाज में घूमते हैं, 20 लाग का सूट पहनते हैं, हीरो हीरोईन के सा फूटो किछवाते हैं, इवेंट करते हैं, वे राहूल को से ज़्यादा कहते हैं, जबकि राहूल किसान के साथ जाकर रुपाई करते हैं